स्वामी प्रसाद मौर्य जी को हिंदी का ज्ञान नहीं है।
जी।
जब तक एक गाना चला था बहुत पहले, जो है नाम वाला वही तो बदनाम है,
क्या बात है।
वो अपने नाम के लिए ये कार्य कर रहे हैं, वह बिल्कुल अनभिज्ञ है।
जी।
रामचरितमानस के एक चौपाई का, आधी चौपाई का व्याख्या करके सुना दे तो मैं मान लूँ वो हिंदी का विद्वान है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan ki bat, मैं हूं आपके साथ रमन। हर प्रकार की खबरों को लेकर लगातार हाजिर रहता हूं, लेकिन आज बातचीत कुछ हटकर मैं करूंगा। जैसा कि आप लोग भी जान रहे हैं, उत्तर प्रदेश नहीं पूरे भारत में इस समय स्वामी प्रसाद का बयान एक चर्चा का विषय बना हुआ है। उसी विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ बड़े ही चर्चित एक महात्मा बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सबसे पहले तो सर आपका बहुत स्वागत मेरे साथ, मैं चाहूँगा एक बार दर्शकों को अपना परिचय थोड़ा बताइएगा सर।
धन्यवाद। मैं ब्रह्मचारी आत्मानंद ज्योतिर्मठ का ब्रह्मचारी हूँ। इस समय पंगुल बाबा आश्रम करियाव मीरगंज में रहता हूँ, तहसील मछली शहर है।
मर जी महाराज जी, पहला सवाल मेरा यही आपसे रहेगा, क्या इस बयान को लेकर आप क्या सजेशन देना चाहते हैं? सभी जनता लगातार इसको पूछ रही है और हर महात्माओं में आक्रोश देखा जा रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने जिस तरह से रामचरितमानस को लेकर अपना बयान दिया है, इस बात को लेकर क्या क्या कहेंगे आप?
स्वामी प्रसाद मौर्य जी को हिंदी का ज्ञान नहीं है।
जी।
वह अपनी राजनीति चमकाने के लिए रामचरितमानस जैसे सदधार्मिक ग्रंथ को, सद धार्मिक ग्रंथ को जो अपमानित किया है, उसका परिणाम आज नहीं कल उनको मिलेगा। इनका नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा।
जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस बयान को दिया सर, कहीं न कहीं देखा जाए तो बड़े महात्माओं से लेकर जब भी आप देख सकते हैं लगातार लोगों का बयान आ रहा है, कहीं न कहीं जैसे स्वामी प्रसाद सरेंडर होने का नाम नहीं ले रहे हैं, देखा जा रहा है।
<laughs> जब तक एक गाना चला था बहुत पहले, जो है नाम वाला वही तो बदनाम है,
क्या बात है।
वो अपने नाम के लिए ये कार्य कर रहे हैं कि मैं जिंदा कैसे रहूं, उनको कोई पूछने वाला तो है नहीं है। जब तक भारतीय जनता पार्टी में श्रम मंत्री रहे उस समय इन्होंने ये बयान क्यों नहीं दिया? जब मायावती जी के साथ रहे तब उन्होंने ये बयान क्यों नहीं दिया? अगर इनमें ताकत है, वास्तविक में ये सही है, सिर्फ सनातन धर्म लंबियों पर आघात करने का अधिकार इनको है और दूसरे मत के लोगों को ये एक किसी वस्तु, एक किसी धार्मिक पुस्तक का एक कोना फाड़ के दिखा दे तो मैं मान लूँगा कि इनमें ताकत है। सिर्फ हिंदू समाज को विघटन करने का कार्य अपनी राजनीति चमकाने के लिए हिंदू समाज को तोड़ने का कार्य यह कर रहे हैं। ऐसे हैं स्वामी प्रसाद मौर्य जी।
स्वामी प्रसाद मौर्य जी सर उस बयान देने के बाद लगातार हर रामचरितमानस की जितनी भी लाइनें हैं लगातार सोशल मीडिया पर बयान दे रहे हैं कि ये गलत है वो गलत है। कितनी जानकारी आप उनको समझ जानकार समझते हैं आप?
वह बिल्कुल अनभिज्ञ है।
जी।
रामचरितमानस के एक चौपाई का, आधी चौपाई का व्याख्या करके सुना दे तो मैं मान लूं वो हिंदी का विद्वान है।
बड़े बड़े महात्माओं का सर ये कहना है कि अगर कोई स्वामी प्रसाद मौर्य का सिर कलम कर देता है, तमाम बातों को लेकर सोशल मीडिया पे चल रहा है कि कहाँ तक आप सही मान रहे हैं इसको?
हम सहिष्णु हैं।
जी।
हमें गुलामी स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे लोगों के कारण गुलामी मिली। यह लोग अपने स्वार्थ के लिए अपनी जननी को भी गिरवी रख सकते हैं। ऐसे स्वामी प्रसाद मौर्य को हिंदू समाज कभी माफ़ नहीं करेगा।
स्वामी प्रसाद मौर्य का जिस तरह से रामचरितमानस को लेकर बयान आया, लगातार हर महात्माओं में आक्रोश देखा जा रहा है। उसी बातचीत करने के लिए हमारे साथ महात्मा जी मौजूद हैं। लेकिन सर एक सवाल और आपसे इसी में आप देखते होंगे, धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर चर्चाएं भी क्षेत्र में चल रही हैं और लगातार ये भी इसके पहले भी फेमस तो थे ही, लेकिन जिस तरह से इस समय सोशल मीडिया पर धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर सर चर्चाएं हैं, कितना आप जानते हैं, किसी के बारे में कोई भविष्य बता सकता है और कोई आपकी समस्याएं हैं तो लगातार लोग उनके पास जा रहे हैं, कहाँ तक इसको सत्य मानते हैं आप?
यह आधार बिल्कुल सही है।
जी।
हमारे सनातन धर्मावलंबियों में, महात्माओं में बहुत बहुत जानकारी है।
जी।
यह श्री हनुमान जी महाराज की कृपा का प्रसाद है। धीरेन्द्र शास्त्री जी बुंदेलखंड के रहने वाले छतरपुर के हैं।
जी।
उन्होंने श्री हनुमान जी की आराधना की है और यह जो बता रहे ये बहुत छोटी चीज़ है। राम के भक्त को सब कुछ ज्ञान होता है। ये तो छोटी सी रोग की चर्चा है, उनको जानते हैं। धीरेन्द्र शास्त्री जी के ऊपर जो आघात हो रहा है, जो प्रतिघात कर रहे हैं लोग, मात्र एक है कि जो हिंदू समाज के पिछड़े वर्ग के लोग हैं, जिनको दूसरे धर्म में चले गए थे, उनको पुनः सनातन धर्म में ला रहे हैं, इसके लिए उनको बदनाम करने का षड्यंत्र किया जा रहा है। धीरेन्द्र शास्त्री जी वास्तव में ये तो हनुमान जी की कृपा है, जब थोड़ी कृपा से इतना बड़ा काम कर सकते हैं तो हनुमान जी की बड़ी कृपा हो जाए तो कौन चीज़ है।
लेकिन सर बड़े बड़े महा, कुछ महात्मा भी कह रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं ढोंग है। अब मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया कुछ महात्माओं का कहना है, हालांकि एक सुहानी करके जादूगर हैं सर, लगातार वो भी आज तक पे और तमाम चैनलों पर अपना आ, अपने कला को दिखा रही हैं और वो भी किसी के बारे में वर्णन कर दे रही हैं कि आप ये चीज़ देखिए मैं कर देती हूँ, तो कहीं ना कहीं जादूगर के रूप में देखना ही देखा जा सकता उनको।
तंत्र में और मंत्रों में बहुत बड़ी ताकत होती है।
जी।
जादूगर जो बात कर रही हैं, मछला रानी बुंदेलखंड की महारानी थी, वो बहुत बड़ी जादूगरनी थी, शायद उनको ज्ञान हो।
जी। जी।
बाबा कामराज जी महाराज जो नीलगिर पर्वत जिसे आज दक्षिण काली हरिद्वार में कहते हैं, वो बहुत बड़े जादूगर थे। तो जादू में कुछ भी किया जा सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये तंत्र के अधीन है, हमारा शास्त्र है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं बता रहे हैं। धीरेन्द्र शास्त्री जी को हनुमान जी महाराज की कृपा है, लौ लौ कृपा है, पूर्ण कृपा नहीं, लौ कृपा है। लौ कृपा के प्रसाद से ये काम हो रहा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान को लेकर हमारे साथ बातचीत कर रहे थे महात्मा जी और कुछ धीरेन्द्र शास्त्री को भी लेकर बातचीत हुआ था। बहुत बहुत धन्यवाद। हिंदुस्तान बात के साथ मैं रमन, जय हिंद, जय भारत।